जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी 25,000 एमसीक्यू सीरीज में। दोस्तों इस टॉपिक में हम जीके के 25,000 क्वेश्चन कवर करने वाले हैं जो पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, science सबसे रिलेटेड होंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने सबसे पहले science में physics की शुरुआत की है। अगर आपने अब तक हमारे तीन लेक्चर को नहीं देखा है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के प्रीवियस थ्री लेक्चर्स को आप देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट बनी हुई है, पूरा टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज हम Previous Year Question कवर कर रहे हैं जो आपके SSC, CGL, CPO, MTS, railway, Bharat के सभी एग्जाम्स के लिए जरूरी है। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है work power and energy, कार्य शक्ति ऊर्जा। तो बहुत ध्यान सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए अभी हम यहाँ पे history, geography, economy, Indian polity, computer, इन सबको कवर करेंगे। शुरुआत हमने यहाँ पे जनरल science से की है और इसमें जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट हिस्सा physics, इसे यहाँ पे कवर कर रहे हैं। मैं दावे से कहता हूँ अगर आपने Previous Year Question लगा लिया तो आपके कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में छूटेंगे नहीं। तो यहाँ पर अब तक हमने यूनिट, मेजरमेंट और मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, हमने इन तीन टॉपिक को कवर कर लिया है। आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप उसे देख सकते हैं। अब दोस्तों आज जो हम कवर करने वाले वो physical quantities, mechanics, work, power और energy, इन टॉपिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम यहाँ पे कवर करेंगे। और यहाँ पर पूरा आप इंडेक्स देख सकते हैं। इसी प्रकार से टॉपिक वाइज हम पूरा physics खत्म करेंगे, फिर बायो में आएंगे और फिर केमिस्ट्री में। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है, इनमें से कौन सी सदिश राशि है? सदिश मतलब होता है वेक्टर क्वांटिटी। तो वेक्टर क्वांटिटी इनमें से कौन सी आपसे पूछा जा रहा है? ये सीएचएसएल में पूछा गया प्रश्न है और जेई इलेक्ट्रिकल में प्रश्न पूछा गया, रिपीट किया गया है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी जिसे हम कहते हैं वैद्युत क्षेत्र। ये है सदिश राशि, इसे हम कहते हैं वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं। अब देखिए वेक्टर क्वांटिटी किसे कहते हैं? तो ऐसी कोई क्वांटिटी जिसमें मैग्नीट्यूड हो, यानी जिसमें परिमाण हो, इसके साथ साथ हमें उसकी दिशा के बारे में पता चले, हमें उसके डायरेक्शन के बारे में पता चले, ऐसी फिजिकल क्वांटिटी को हम वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं। लेकिन दोस्तों सदिश राशि तो आपको पता चल गया, एक होती अदिश राशि जिसमें डायरेक्शन नहीं होता, जिसमें कोई दिशा का बोध नहीं होता, केवल परिमाण होता है, उसे हम कहते हैं अदिश राशि। अभी बहुत सारे क्वेश्चन आप यहाँ पर देखेंगे। अब आइए यहाँ पे जान लेते हैं कि इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक फ्लक्स और इलेक्ट्रिक करंट, ये तीनों कैसी क्वांटिटी है। तो देखिए तीनों जो क्वांटिटी है स्केलर क्वांटिटीज हैं। ये सारी कौन सी क्वांटिटीज हैं? ये अदिश राशियां हैं, ठीक है। वहीं पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ये वेक्टर क्वांटिटी है। क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पर देखिए आप, इनमें से कौन सी भौतिक राशि व्यंजक चाप या त्रिज्या के लिए है? Which of the following physical quantity stands for the expression of arc और रेडियस? तो देखिए आर्क और रेडियस को हम यहाँ पे समतल कोण यहाँ पर आपको याद रखना प्लेन एंगल के लिए मेजर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर velocity, surface tension, linear momentum को आप छोड़ेंगे, प्लेन एंगल आपको याद रखना है। सीजीएल टीयर फर्स्ट का क्वेश्चन है 2022 का। तो देखिए भौतिक राशि जो समतल कोण है यानी प्लेन एंगल जो है ये रेडियस या त्रिज्या जिसे आप कहते हैं इसके लिए एक्सप्रेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। देखिए जो समतल कोण जो प्लेन एंगल होता है इसका ऐसा यूनिट होता है रेडियन। क्या होता है? रेडियन आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखते हैं, दो सदिश यानी दो वेक्टर बराबर होते हैं, two vectors are equal if, आपसे पूछा जा रहा है। तो पहला ऑप्शन है केवल उनके परिमाण एक समान हो, केवल उनकी दिशाएँ एक हों, उनके परिमाण और दिशा दोनों एक हों, परिमाण एक हो किंतु दिशाएँ विपरीत हो। ये देखिए सीजीएल में पूछा गया प्रश्न है 2016 में। तो देखिए इसका राइट आंसर होता है दो वेक्टर क्वांटिटी आपस में बराबर होंगे जब उनका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों सेम हो। ऐसा नहीं होगा कि दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है लेकिन डायरेक्शन दोनों अपोजिट है तो बराबर नहीं कहलाएँगे। तो दो वेक्टर क्वांटिटी तभी इक्वल होंगे जब उनका मैग्नीट्यूड और उनका डायरेक्शन दोनों ही सेम होगा। क्लियर है, याद रखेंगे। तो सदिश राशियों का जो उदाहरण है वेक्टर क्वांटिटी का वो फोर्स है, वेग है, संवेग है, फोर्स, वेलोसिटी, मोमेंटम, ये सारे वेक्टर क्वांटिटी के एग्जाम्पल हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4, वह मात्रा या घटना जिसके दो स्वतंत्र गुण परिमाण और दिशा होते हैं ये क्या कहलाती है? A quantity और event having two independent properties magnitude and direction is called. देखिए मैकेनिकल जूनियर, जूनियर इंजीनियर का प्रश्न है, 2019 में आया है, शिफ्ट 2 में। तो देखिए ऐसी क्वांटिटीज को हम क्या बोलते हैं, हम वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं। आप सभी कमेंट बॉक्स पे आंसर देते रहिए। अगला प्रश्न है, इनमें से भौतिक मात्राओं में कौन सी एक अदिश राशि है, यानी कौन सी स्केलर क्वांटिटी आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए आपके सामने ऑप्शन है वेट, इंपल्स, यंग मॉडुलस या फिर एक्सेलरेशन। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा यंग का मापांक, यानी हम इसे कहते हैं यंग मॉडुलस। तो यंग मॉडुलस जो है यह एक स्केलर क्वांटिटी है, इसमें केवल मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन का सेंस नहीं होता। वहीं पे वेट, इंपल्स और एक्सेलरेशन ये तीनों सदिश राशियाँ हैं, वेक्टर क्वांटिटी हैं। आप इन तीनों को नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में डेफिनेटली यहाँ से पूछा जाएगा। क्लियर है? अभी और भी मैं आपको एग्जाम्पल समझा देता हूँ जो कि यहाँ पर स्केलर क्वांटिटी के हैं। तो मास यानी द्रव्यमान, वॉल्यूम ये भी जो है कौन से क्वांटिटी है, ये भी कैसी क्वांटिटी है, अदिश राशि है, ठीक है। और ये तापमान हो गया, समय हो गया, दूरी हो गया, ये सारे आपको याद रखना है, टेम्परेचर, टाइम, डिस्टेंस।
इनमें से कौन सी एक अदिश राशि है, कौन सी इसमें से स्केलर क्वांटिटी आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए इनमें से कौन सी अदिश राशि नहीं है, ठीक है, कौन सी इसमें से अदिश राशि नहीं है, बाकी यहाँ पे जितनी भी हैं। तो यहाँ पर देखिए टेम्परेचर, आयतन और समय, अभी मैंने आपको बताया था, तो ये तीनों जो एग्जाम्पल हैं ये स्केलर क्वांटिटी के एग्जाम्पल हैं। वहीं पे टॉर्क, हिंदी में इसे हम बलाघूर्ण कहते हैं। तो देखिए सी एच एस एल में पूछा गया प्रश्न 2020 में शिफ्ट फर्स्ट में, तो आंसर इसका हो जाएगा टॉर्क, आपको याद रखना है, इसे बल आघूर्ण कहते हैं। तो तापमान, आयतन, समय, ये सारी जो है स्केलर क्वांटिटीज हैं और वहीं पे टॉर्क एक सदिश राशि है। देखिए टॉर्क जो है आपने कई बार अपने पेचकस का इस्तेमाल किया होगा, आपने कई बार बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया होगा जब आप किसी नट्स को घुमाते हैं तो जो टॉर्क होता है वो फोर्स और लेंथ का जो मल्टीप्लाई जब हम करते हैं तो हमें टॉर्क मिलता है, ठीक है, बल गुणे लंबाई, ये टॉर्क का फॉर्मूला होता है। तो टॉर्क एक दिशा देता है, तो टॉर्क एक प्रकार का वेक्टर क्वांटिटी है और साथ में इसके मैग्नीट्यूड भी होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन आप सभी की स्क्रीन पर रहा। इनमें से कौन सी एक सदिश राशि है? Which of the following is not a vector quantity, कौन सी सदिश राशि नहीं है? तो देखिए work जो है ये यहाँ पर आपको याद रखना है, work आपको याद रखना है, work एक सदिश राशि नहीं है, work एक अदिश राशि है। work क्या है? स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, work क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। वहीं पे फोर्स, डिस्प्लेसमेंट और मोमेंटम, ये तीनों वेक्टर क्वांटिटी हैं, आप इसे नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है वे भौतिक राशियां जिसमें केवल केवल डैश और नहीं होती, उसको आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर दो गैप है। Physical quantities that contains only and dash they are called scalar quantities. तो आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर देखिए इनमें से क्या नहीं होना चाहिए ये आपसे पूछा जा रहा है, अगर वो अदिश राशियां हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे डायमेंशन और दिशा दोनों आपको याद रखना है, उन्हें हम यहाँ पे अदिश राशियां कहते हैं। वे भौतिक राशियां जिसमें केवल परिमाण होता है और दिशा का बोध नहीं होता, उसे हम क्या कहते हैं? अदिश राशि कहते हैं। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप सभी स्टडी कर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको डेली current affairs की पीडीएफ मिल जाती है और आप ई बुक सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर एक ईयरली हाफ ईयरली ई बुक लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको टोटल नौ महीने की ई बुक आपको मिल जाएगी जो हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में है। जनवरी से लेकर सितंबर तक 500 एमसीक्यू भी है डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ। आप इसे यहाँ पे हमारे एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा, चलिए ध्यान से देखिए इसे। किसी पदार्थ के उस पदार्थ की सतह से एक मुक्त इलेक्ट्रॉन को दूर करने के लिए लगने वाले आवश्यक काम की न्यूनतम राशि के रूप में परिभाषित किया जाता है। ये सी एच एस एल 2017 का प्रश्न है। Amount of work required to remove a free electron from the surface of a substance Is defined as the minimum amount of work that is required. तो देखिए इसे हम कहते हैं work फंक्शन या फिर कार्य फलन कहते हैं। आप इमेज से समझिएगा, अगर हमें यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स को निकालना है तो हमें यहाँ पे, यहाँ पे बाहर से बम्बार्डिंग करानी पड़ेगी, एक्सटर्नल energy देनी पड़ेगी, इसी को कहते हैं work फंक्शन। ठीक है, तो अगर हमें किसी इलेक्ट्रॉन को यहाँ से उत्सर्जित कराना है किसी भी पदार्थ से, उसे इमिट कराना है, तो जो हमें इसमें work लगेगा, जो आवश्यक काम लगेगा, उसकी जो न्यूनतम राशि है, इसे हम work फंक्शन कहते हैं, हिंदी में कार्य फलन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आप सभी की स्क्रीन पर ही रहा। किसी प्रणाली पर लगाए गए बाहरी बल के द्वारा उस प्रणाली को या प्रणाली के द्वारा किए गए ऊर्जा की जो यांत्रिक हस्तांतरण है उसे क्या कहते हैं? ठीक है, the mechanical transfer of energy by an external force on a system और बाय सिस्टम डैश is called. तो देखिए इसे हम कहते हैं work कहते हैं, इसे हम काम कहते हैं, कार्य कहते हैं। ठीक है, देखिए इसी प्रकार से इसी लैंग्वेज के आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। जब आप यहाँ पे पहले से सॉल्व कर लेंगे तो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो देखिए work क्या होता है, work हम जब किसी भी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाते हैं और उसमें जो डिस्प्लेसमेंट विस्थापन होता है उसे हम work कहते हैं। तो work is equals to force into displacement, F into D आपको याद रखना है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है, कार्य के बारे में इनमें से कौन सी बात गलत है? Which of the following is a false about the work. तो इनमें से कार्य के लिए कौन सी बात गलत है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पे पहला स्टेटमेंट है, यदि विस्थापन शून्य है तो कार्य भी शून्य होगा, बिल्कुल सही बात है। देखिए work बराबर F into D into cos theta होता है, तो यहाँ पर अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो पूरा जीरो हो जाएगा, इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। किया गया कार्य ऋणात्मक हो सकता है, गलत। यहाँ पर ये जो कार्य है कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता, हमेशा पॉजिटिव होगा। ठीक है, आपको याद रखना है किया गया कार्य कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता। ठीक है, तो नेक्स्ट है, इसकी इकाई जूल होती है, और लास्ट है यह एक सदिश राशि है। ठीक है, तो इसमें से जो सबसे गलत स्टेटमेंट है वो ये है कि एक यह सदिश राशि है, ये गलत स्टेटमेंट है। देखिए ये स्केलर क्वांटिटी ना कि वेक्टर क्वांटिटी है, तो आपको ये बात याद रखना, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आप सभी की स्क्रीन पर, किए गए कार्य की दर को हम क्या कहते हैं? The rate of work done is known by. तो देखिए the rate of work done जो कहते हैं हम इसे शक्ति कहते हैं, हम इसे power कहते हैं। ठीक है, हम कार्य तो करते हैं लेकिन कितने टाइम पे कर रहे हैं उसे हम power कहते हैं, उसमें हम शक्ति कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि किसी व्यक्ति ने एक घंटे में पचास क्वेश्चन पढ़े और दूसरे स्टूडेंट ने एक घंटे में सौ क्वेश्चन पढ़े तो उसकी यहाँ पे power ज़्यादा है। ठीक है, कार्य करने की दर को हम power कहते हैं। देखिए सीजीएल 2022 का प्रश्न था और सीएचएसएल में भी रिपीट हुआ है। तो यहाँ पर जो power का फॉर्मूला होता है वो होता है work अपॉन टाइम, आपको याद रखना है, या फिर आप power is equals to force into V आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, तो जो इसका एसआई मात्रक होता है या तो वॉट होता है या जूल पर सेकेंड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो साइंटिस्ट हैं जेम्स वॉट, इनके नाम पर ये रखा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप सभी की स्क्रीन पर, एक अश्व शक्ति लगभग कितने वॉट के बराबर होती है? One horse power is approximately equals to. तो देखिए ये सीपीओ का प्रश्न है, 2020 में आया और शिफ्ट फर्स्ट का प्रश्न है। तो एक जो अश्व शक्ति होता है वो 746 वॉट के बराबर होता है। तो अश्व शक्ति या फिर इसे आप हॉर्स power कहिए, तो शक्ति को मापने की यूनिट होती है। तो किसी भी इंजन या मोटर की शक्ति मापने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14 आप सभी के स्क्रीन पर, गिरता हुआ नारियल, तेज रफ्तार की कार, लुढ़कता हुआ पत्थर या उड़ता हुआ विमान, इसमें किस प्रकार की energy होती है आपसे पूछा जा रहा है। तो आपके सामने ऑप्शन है, आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स पर। यहाँ पे इलास्टिक energy यानी प्रत्यास्थ ऊर्जा, पोटेंशियल energy यानी स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा या फिर विकिरण ऊर्जा। तो देखिए कोई भी चलने वाला ऑब्जेक्ट है उसमें गतिज ऊर्जा होती है, काइनेटिक energy होती है। सीजीएल मेंस में प्रश्न पूछा गया है 2023 में, तो आप अपने सभी दोस्तों को शेयर करिए, बहुत ही प्रीमियम क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिए हैं। देखिए तो जब कोई भी वस्तु, कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में होती है उसमें काइनेटिक energy होती है, जब वो रेस्ट में होती है तो उसमें पोटेंशियल energy होती है, वो पोटेंशियल कभी भी काइनेटिक में चेंज हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला भी आपको याद रखना है, काइनेटिक energy के बराबर क्या होता है, तो काइनेटिक energy होता है हाफ एम वी स्क्वायर, यानी काइनेटिक energy उस ऑब्जेक्ट के मास पे डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा मास होगा उतना काइनेटिक energy होगा, और उसके सेकंड वेलोसिटी पे डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा वेलोसिटी होगा काइनेटिक energy और ज़्यादा होगी। आप जितनी तेज़ी से गाड़ी को मूव करेंगे आपकी काइनेटिक energy उतनी ज़्यादा होगी। एक होता है पोटेंशियल energy जिसे हम स्थितिज ऊर्जा कहते हैं, और ये जो मास, ग्रेविटी और हाइट पे डिपेंड करता है, द्रव्यमान, गुरुत्व और ऊंचाई पर। अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर रहा 15 क्वेश्चन, ये देखते हैं। यांत्रिक ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा और वस्तु की जो गतिज ऊर्जा है, इसको अगर हम मिला दें, ठीक है, जो गतिज ऊर्जा का योग है, ठीक है, तो ये क्या है? Mechanical energy is sum of potential energy, kinetic energy of the object. तो ये जो होता है इसमें थोड़ा ऑप्शन गलत हो गया है, यहाँ पर डैश होना चाहिए था। तो ये जो आपकी यांत्रिक ऊर्जा है ये स्थितिज ऊर्जा और वस्तु की गतिज ऊर्जा का योग होता है, ठीक है। इसमें ऑप्शन जो होगा ए उसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो जो मैकेनिकल energy होती है वो काइनेटिक energy और पोटेंशियल energy का सम होती है, ये आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है।
किसी पिंड की गतिज और स्थितिज ऊर्जाएं उसकी ऊर्जा की घटक होती है। The kinetic and potential energies of body are its constituents. तो देखिए मैं आपको अभी पढ़ा रहा था, ये मैकेनिकल energy का भाग है। तो यांत्रिक ऊर्जा जो होती है, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होती है, काइनेटिक और पोटेंशियल energy का सम होती है। इनमें से कौन गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है? Which of the following is an example of gravitational potential energy? तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल energy के बारे में बात कर रहे हैं, तो चलती हुई कार, पैर से गेंद को मारना, बंदूक से चलाई हुई गोली, बांध के पीछे स्थित पानी। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए जो यहाँ पे पानी रुका हुआ होता है उससे हम स्थितिज ऊर्जा कह सकते हैं, उसमें स्थितिज ऊर्जा रहती है, ठीक है। कोई भी रुका हुआ ऑब्जेक्ट है तो उसमें पोटेंशियल energy होती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर बांध देख सकते हैं, इसमें तो काइनेटिक energy है, लेकिन जब आप पीछे देखेंगे जहां पर पानी रुका हुआ है वो पोटेंशियल energy कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 18 आप सभी की स्क्रीन पर रहा। जल वैद्युत शक्ति केंद्र हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन टरबाइनों पर पड़ने वाली और शाफ्ट को घुमाने वाली जल की शक्ति का इस्तेमाल करके विद्युत उत्पन्न करते हैं। टरबाइन के शाफ्ट को घुमाने से पानी की जो स्थितिज ऊर्जा है वो किसमें परिवर्तित हो जाती है? तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन आपने देखा होगा, वहां पे बिजली बनाई जाती है, उसके नीचे शाफ्ट होता है, पानी उसमें गिरता है, तो जो पोटेंशियल energy होती है किसमें कन्वर्ट हो जाती है? तो बहुत ही आसान प्रश्न है, ये काइनेटिक energy में चेंज हो जाता है। 2022 में पूछा गया प्रश्न है 10+2 में। इनमें से कौन सा ऊर्जा रूपांतरण है जो प्रकाश संश्लेषण नामक प्रक्रिया में होता है? आपने फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के बारे में सुना होगा, जहां पर प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस में हम कहते हैं, तो energy का जो कन्वर्जन होता है किससे किसमें होता है, तो आपको याद रखना है इसमें प्रकाश ऊर्जा से ये केमिकल energy रासायनिक ऊर्जा में चेंज हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे light energy to chemical energy from light energy आप कहिए, या light energy to chemical energy. जो प्रकाश सूर्य से आता है वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में इस्तेमाल होता है और यहाँ पे हमारे लिए फूड बनता है। तो आप यहाँ पर देखो, यहाँ पे जो फोटोसिंथेसिस है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल होता है और पानी का, और सन की लाइट का प्रेजेंस में यहाँ पे खाना बनता है जिसे हम ग्लूकोज कहते हैं, जो कि six six S twelve O six formula होता है ग्लूकोज का, और इसके साथ साथ ऑक्सीजन भी रिलीज होती है जिसकी वजह से हम सांस ले पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 20 आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा, 20वां प्रश्न, आइए देखते हैं। पवन चक्की टरबाइन गतिज ऊर्जा को डैश में परिवर्तित कर देता है। A wind mill converts kinetic energy into dash. तो देखिए ये मैकेनिकल energy आपको याद रखना है, ठीक है, यांत्रिक ऊर्जा।
पवन चक्की जो है गतिज ऊर्जा को यांत्रिक शक्ति में परिवर्तित कर देता है, क्योंकि जो हवा चल रही होती है उसमें काइनेटिक energy होता है, वो मैकेनिकल energy में चेंज हो जाता है, बाद में वो इलेक्ट्रिकल energy में चेंज हो जाता है। और यह एक रिन्यूएबल सोर्स है विंड energy, जो कभी ख़त्म नहीं होगी और आने वाले भविष्य के लिए इंपॉर्टेंट है। गतिज ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? What does kinetic energy depend on, पूछा जा रहा है आपसे। ssc cgl टीयर 2016 का प्रश्न है। तो जो गतिज ऊर्जा है गतिशील चलनशील पिंड के वेग पर, गतिशील पिंड के द्रव्यमान पर, at the pressure of moving body, गतिशील पिंड के दाब पर, गतिशील पिंड के वेग और द्रव्यमान दोनों पर, on both velocity and mass of moving body. तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। मैंने आपको शुरू में पढ़ाया था कि काइनेटिक energy जो होता है वो हाफ एम वी स्क्वायर होता है। जितना ज़्यादा किसी का द्रव्यमान मास होगा उतना ज़्यादा काइनेटिक energy है। फॉर एग्जाम्पल एक छोटी कार है और एक ट्रक है, आप बताओ किसमें सबसे ज़्यादा काइनेटिक energy होगी, कमेंट बॉक्स पे आप बताओ। तो काइनेटिक energy का फॉर्मूला तो आपको याद रखना। आज का आखिरी क्वेश्चन, कल हम एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक को पढ़ेंगे। ऊर्जा के मापन इकाई की पहचान इनमें से कैसे की जाती है? Identify the unit of measurement of energy. तो जो energy होता है फ्रेंड्स वो यहाँ पे जूल में मेजर किया जाता है, ऊर्जा को जूल में मेजर किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर जो power होता है वो वॉट में मेजर किया जाता है, करंट को एम्पियर में मेजर किया जाता है। इसके पहले के लेक्चर में मैंने ये सब चीज़ें आपको पढ़ाई है। और वोल्टेज को यहाँ पे वोल्ट में मेजर किया जाता है, ठीक है। तो ये सी एच एस एल 2020 का प्रश्न है, शिफ्ट फर्स्ट का प्रश्न है। तो साथियों होप सो आपको आज का सेशन बहुत ही शानदार लगा होगा। डेली हमें इसी प्रकार से रात को 9 बजे ज्वाइन होंगे और धीरे धीरे सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे। आप प्लेलिस्ट को फॉलो करते रहिएगा। स्टडी कर एप्लीकेशन को डाउनलोड करिएगा। यहाँ पर आपको कोर्सेस में 25,000 क्वेश्चन की आपको पूरी पीडीएफ मिल जाएगी और जल्दी आपको उपलब्ध करवा दी जाएगी। डेली current affairs की पीडीएफ आपको यहाँ पे मिलती है। जब आप ई बुक सेक्शन में जाएंगे तो आपको हर महीने की मासिक पत्रिका मिलती है। टॉपिक वाइज current affairs की पीडीएफ यहाँ मिलेगी। जितनी भी मैराथन क्लास होती है इसकी पीडीएफ यहाँ, ईयरली हाफ ईयरली और यहाँ पे जनवरी से लेकर सितंबर के 9 महीने के current affairs के आप ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में है। यहाँ पर आप टेस्ट सीरीज में जब आप जाएंगे तो बहुत जल्द 2-3 दिन के अंदर जो भी क्लास आप पढ़ेंगे उसका आपका टॉपिक वाइज 25,000 का टेस्ट आपका स्टार्ट हो रहा है। पहले आप यहाँ पढ़िए फिर आप अपना टेस्ट दीजिए, तो ये भी आपका स्टार्ट हो जाएगा। 2 दिन का समय है आपके पास। इसके अलावा जो current affairs के लिए हमने एक static gk की बुक लॉन्च की है। आप इसे यहाँ पे घर तक मंगवा सकते हैं। इसमें पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, science सभी विषयों का संकलन है। टोटल 81 टॉपिक्स हैं, 81 चैप्टर्स इसमें दिए हुए हैं। आप यहाँ पर इस बुक को घर तक मंगवाइए। डेली हर एक पेज नंबर आपको दिया जाता है और उसका टेस्ट होता है 11 बजे एप्लीकेशन में। तो आप इसे घर तक मंगवा सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स पे दिया गया है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।